नमस्कार साथियों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने YouTube channel KD study by raja में। दोस्तों, मैं आपके सामने फिर हाजिर हूं एक history की नई वीडियो लेके। और history में हम लास्ट वीडियो में जो पढ़ रहे थे वो मुगल एम्पायर को पढ़ रहे थे, और मुगल एम्पायर में हमने एक रूलर हुमायूं को डिस्कस किया था। हुमायूं हमारा लास्ट वीडियो में जो टॉपिक था वो कंप्लीट हो चुका था, और उसमें हमने यह भी डिस्कस किया था कि हुमायूं का एक पुत्र था जिसका नाम था अकबर। और आप लोग थंबनेल <coughs> देख पा रहे हैं, सॉरी, हुमायूं का एक पुत्र था अकबर, आप लोग थंबनेल देख पा रहे हैं। थंबनेल में भी हमारा टॉपिक क्या है आज का, वो अकबर है। क्या टॉपिक है? अकबर। और हम अकबर को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात फिर आपसे बोलना चाहूँगा कि हमारे channel KD study by raja को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो ठीक है, चलते हैं अपनी क्लास की ओर और देखते हैं, पढ़ते हैं बाबर के बारे में, बाबर के इतिहास, सॉरी अकबर के बारे में, अकबर के इतिहास को। अकबर, अकबर का जो शासन काल है वो कब से कब तक रहा है, तो आप लोग ये याद रख लीजिए, 1556 टू 1605, 1556 से लेके 1605 तक अकबर क्या रहा है, भारत का शासक रहा है। ठीक है, अकबर का जन्म कब हुआ था? अकबर का जो जन्म हुआ था दोस्तों वो हुआ था 1542 में अकबर का जन्म हुआ था। और अकबर का जन्म कहां पे हुआ था? अकबर का जन्म हुआ था अमरकोट में। और दोस्तों अमरकोट कहां पे पड़ता है? पंजाब में। अमरकोट के जो शासक हुआ करते थे, रूलर, जिनका नाम था राणा वीरसाल, जिनका नाम क्या था? राणा वीरसाल। और राणा वीरसाल के यहाँ पे 1542 में अकबर का क्या होता है? जन्म होता है। ठीक है, दूसरा, अकबर के जन्म के समय हुमायूं कहाँ पे था? हुमायूं ईरान में था। तो अकबर के पिता का नाम क्या था दोस्तों? ये आप लोगों को भलीभांति पता है क्योंकि ये हमने लास्ट क्लास में पढ़ लिया था। अकबर के पिता का नाम हुमायूं था। अकबर की माता का नाम क्या था? तो अकबर की माता का नाम था दोस्तों हमीदा बानो।
बेगम, ठीक है, क्योंकि अकबर ने हमीदा बानो बेगम से शादी की थी और हमीदा बानो बेगम जो थी क्या थी, हिंदाल के जो गुरु थे उनके हिल्दा हिंदाल के गुरु मीर अली अकबर की पुत्री थी, जिससे हुमायूं ने क्या किया था, विवाह किया था, ठीक है। दूसरा, अकबर जो था मुगल, मुगलों में अगर किसकी बात की जाए, मुगलों की बात की जाए, मुगलों में सबसे युवा शासक था। मुगलों में सबसे युवा शासक था कौन? ऐसे लिखिए, ऐसे तो ज्यादा ठीक रहेगा। मुगलों में सबसे युवा शासक अकबर था, ठीक है। अकबर तेरह वर्ष और चार माह, किसी में छह माह मिल जाता है, तेरह वर्ष या छह महीने की उम्र में शासक बना, ठीक है। अकबर सबसे क्या था, मुगलों में युवा शासक था। इतनी कम आयु में अकबर क्या बन गया था, राजा बन गया था भारत का, और जिसकी उम्र उस समय कितनी थी, तेरह वर्ष चार महीने उस समय क्या थी, अकबर की उम्र थी, ठीक है। आगे देखते, अकबर चूंकि हुमायूं की मृत्यु पहले हो चुकी थी 1555 में, और 1556 में अकबर शासक बनता है। तो अकबर का संरक्षक, अकबर का संरक्षक जिसे पैट्रॉन बोला जाता है, तो अकबर का संरक्षक कौन था? तो अकबर का संरक्षक था बैरम खां। कौन था दोस्तों अकबर का संरक्षक? बैरम खां था। दूसरा पैट्रोनेस ऑफ अकबर, महिलाओं में अकबर की संरक्षिका कौन थी? ठीक है, महिलाओं में अकबर की संरक्षिका, तो महिलाओं में अकबर की जो संरक्षिका थी उसका नाम था माहम अंगा, ठीक है, उसका नाम क्या था? माहम अंगा। और ये अकबर की क्या थी?
संरक्षिका थी किसमें? महिलाओं में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए आप लोग 1556, 1556 में दोस्तों एक युद्ध होता है, और युद्ध कौन सा होता है? पानीपत का दूसरा युद्ध। कौन सा युद्ध होता है? पानीपत का दूसरा युद्ध या द्वितीय युद्ध। यह 1556 में होता है। अब ये किस किस के बीच में होता है, तो ये आप लोग ये याद रखें, यह होता है हेमू के बीच में। किसके बीच में? हेमू, या इसे एक और नाम से जाना जाता है हेमचंद्र। किस नाम से जाना जाता है? हेमचंद्र के बीच में। और दूसरा किसके बीच में होता है? अकबर के बीच में। तो याद रख लीजिए, जब यह युद्ध हुआ था उस समय अकबर छोटा था, तो इस युद्ध में भाग लेने के लिए अकबर नहीं गया था। अकबर की तरफ से जो भाग लिया था वो किसने लिया था? बैरम खान ने। किसने लिया था? बैरम खान ने। ठीक है, तो प्रॉपर ये युद्ध किसके द्वारा लड़ा गया था? बैरम खां के द्वारा। चूंकि उस समय राजा था कौन? अकबर, तो इसलिए अकबर का नाम भी अगर आपको मिलता है तो वो भी क्या होगा? सही है। ठीक है, अब इसकी बात की जाए हेमू की, तो हेमू क्या था दोस्तों? हेमू पहले एक व्यापारी हुआ करता था जो रेवाड़ी के बाजार में नमक और तेल बेचा करता था। अचानक से यह सूरी डायनेस्टी में, सूरी वंश में, उसकी सेना में जाके शामिल हो जाता है और फिर यह वहां पे विद्रोह करता है। तो विद्रोह करने के बाद इसे पता चलता है कि दिल्ली में हुमायूं की मृत्यु हो चुकी है और दिल्ली उस समय खाली है। तो इसने क्या किया कि क्यों ना भारत का राजा बनाया जाए, और यह भी जानता था कि अकबर उस समय क्या है, छोटा है। तो हेमू ने क्या किया कि दिल्ली पे आके कब्जा कर लिया और दिल्ली का ये क्या बन जाता है, राजा बन जाता है। ठीक है, अब राजा जब बन जाता है तो 1556 में ये हेमून को बैरम खान ने हरा दिया और फिर यहां से मुगलों का शासन शुरू हो जाता है। तो पेपर में यह प्रश्न पूछा जाता है कि दिल्ली का अंतिम हिंदू शासक कौन था। पेपर में यह प्रश्न पूछा जाता है कि दिल्ली का अंतिम हिंदू शासक कौन था। तो देख लीजिए, हेमू दिल्ली का अंतिम हिंदू हेमू दिल्ली का अंतिम हिंदू शासक था। क्योंकि इसे बैरम खां ने हरा दिया तो इसे दिल्ली से क्या करा, हटना पड़ा। और जब दिल्ली से हट गया तो दिल्ली का शासक कौन बन गया, फिर से अकबर बन गया। ठीक है, अब एक और बात, हेमू को और किस नाम से जाना जाता है, तो आप लोग ये याद रख लीजिए, हेमू को जाना जाता है विक्रमादित्य। किस नाम से जाना जाता है? विक्रमादित्य के नाम से हेमू को जाना जाता है। और भारत में कुल चौदह विक्रमादित्य हुए हैं। कितने विक्रमादित्य हुए? चौदह विक्रमादित्य हुए हैं। और उनमें से सॉरी और उनमें से जो विक्रमादित्य था, चौदहवां विक्रमादित्य जो था वो कौन था? हेमू। ठीक है, इसके बाद फिर वापस आ जाइए अकबर पे कि अब अकबर क्या कर रहा है उस समय। दूसरा, अकबर ने 1560 में, कितने में? 1560 में अकबर ने बैरम खां को अपना वजीर नियुक्त किया। बैरम खां को क्या नियुक्त किया? वजीर नियुक्त किया। और दोस्तों वजीर जो उस समय पद होता था वह एक प्रधानमंत्री का पद था। किसका पद था? वजीर उस समय किसका पद था? प्रधानमंत्री का पद था। तो बैरम खां को अपना वजीर अकबर ने नियुक्त किया। किसने नियुक्त किया? अकबर ने नियुक्त किया। दूसरा एक और बात याद रख लीजिए आप लोग, बैरम खां ने सॉरी अकबर ने हरम की शुरुआत की। किसकी शुरुआत की थी? हरम की शुरुआत की थी। और हरम क्या था दोस्तों? हरम यह था कि जहां महिलाओं को अवैध तरीके से रखा जाता था, इलीगल रूप से रखा जाता था, उसको नाम दिया जाता था हरम। ठीक है, दूसरा, इस हरम की जो हेड थी, यानी इस हरम की जो मुखिया थी वह कौन थी? उसका नाम था माहम अंगा।
उसका नाम क्या था? माहम अंगा। और इस हरम में राजा और उसके परिवार वालों को ही सिर्फ जाने का क्या था? अधिकार था, और दूसरा इस हरम में कोई नहीं जाता था। क्लियर? तो अकबर ने हरम शुरू किया और इस हरम में क्या था? महिलाओं को जहां गलत तरीके से रखा जाता था उसे नाम दिया गया हरम। और इस हरम की जो मुखिया थी या मुख्य महिला थी इसमें, जिसकी जो हेड थी, उसका नाम क्या था? माहम अंगा। यहां तक आप लोग समझ रहे हैं? यहां तक आप लोगों के समझ में आ गया होगा, ठीक है। दूसरा, अकबर ने और क्या शुरू किया था इसी से रिलेटेड, जो अभी आपको यहीं पे समझना है। अकबर ने आगरा में मीना बाजार शुरू किया। अकबर ने आगरा में मीना बाजार शुरू किया। अब ये मीना बाजार था क्या कि इस मीना बाजार में इस मीना बाजार में क्या था कि महिलाएं जो बाजार करने के लिए आती थीं, वहां जो महिलाएं सुंदर थी उन महिलाओं को देखा जाता था और वहां से उन्हें लाया जाता था और लाके हरम में छोड़ दिया जाता था। तो इसलिए अकबर ने शुरू कराया था क्या? मीना बाजार। क्या शुरू कराया था? मीना बाजार अकबर ने शुरू कराया था, ठीक है। अब आगे आप लोग देखिए होता क्या है कि अकबर का जो वजीर था, अकबर का जो वजीर था बैरम खां, वह हरम में आने जाने लगा। और जब हरम में आने जाने लगा, मैं आपको बता चुका हूं कि हरम में जाने की अनुमति सिर्फ किसको थी? अकबर के परिवार वालों के, किसी अन्य व्यक्तियों को हरम में जाने की अनुमति नहीं थी। जबकि बैरम खां एक अन्य व्यक्ति था, बेशक उसका वजीर था लेकिन उसके परिवार का नहीं था। तो वह क्या करने लगा? हरम में जाने लगा। अब इसका विरोध किया गया माहम अंगा के द्वारा, लेकिन बैरम खां नहीं माना। बैरम खां ने इसकी शिका-, बैरम खां नहीं माना, सॉरी, इसकी शिकायत माहम अंगा ने अकबर से की। तो अकबर ने क्या किया कि बैरम खां के हरम में आने पर रोक लगा दी कि अब तुम हरम में नहीं जाओगे। अब इससे नाराज होके बैरम खां ने क्या किया? विद्रोह कर दिया। बैरम खां ने क्या किया? विद्रोह कर दिया। और उसी विद्रोह को दबाने के लिए अकबर जाता है, तो दोनों के बीच में एक युद्ध होता है। और वो युद्ध कौन सा होता है अभी हम इसको डिस्कस करेंगे आगे, ठीक है। देखिए, बैरम खां ने अकबर के विरुद्ध, बैरम खां ने अकबर के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। ठीक है, अब उस विद्रोह को दबाने के लिए अकबर जाता है तो होता क्या है, 1562, 1562, 1562 में दोनों के बीच में एक युद्ध होता है, और वो कौन सा युद्ध होता है? तिलवाड़ा। और तिलवाड़ा दोस्तों कहां पे पड़ता है? मध्य प्रदेश। तिलवाड़ा का युद्ध। अब ये तिलवाड़ा का युद्ध कब हुआ भैया आप लोग देखिए, सॉरी 1562 में हुआ। किस किस के बीच में हुआ? अकबर के बीच में और बैरम खां के बीच में। अब इस तिलवाड़ा के युद्ध में बैरम खां क्या करता है? हार जाता है। बैरम खां क्या करता है? हार जाता है। और हारने के बाद फिर दोनों के बीच में एक सुलह होती है, एक सहमति बनती है। तो बैरम खां को अकबर ने तीन ऑप्शन दिए, ऐसे कह सकते हो तीन क्या दिए, ऑप्शन दिए। और वो तीनों ऑप्शन क्या थे आप लोग देखिए। अकबर ने कहा कि अब आप वजीर तो नहीं रहोगे, क्योंकि तुम्हारे जो काम है वो सही नहीं है, वजीर के पद से तुम्हें हटाया जाता है, लेकिन तुम्हारे पास अभी तीन ऑप्शन है, उनमें से आप किसी एक को चूज कर सकते हो और आपको वहां पे भेजा जा सकता है। तो अकबर ने इसको तीन ऑप्शन दिए। पहला, पहला ऑप्शन तो इसने ये दिया कि तुम चले जाइए हज यात्रा पर। कहां चले जाइए? हज यात्रा पे। दूसरा इसने कहा कि किसी सूबे के सूबेदार बन जाओ। ठीक है, पहला यह कहा कि भाई हज यात्रा पे जा सकते हो, जिसका खर्च अकबर उठाएगा, वहां जा सकते हो। दूसरा क्या कहा कि आप किसी सूबे में जाके सूबेदार बन जाओ। अब एक बात आप याद रखें कि कोई व्यक्ति जो पहले से वजीर है, प्रधानमंत्री है, क्या वह मुख्यमंत्री की तरह बनना पसंद करेगा? नहीं करेगा। बैरम खान ने कहा कि मैं इसे पसंद नहीं करता हूं। तीसरा, तीसरा उसने कहा कि दरबार में बैठो, यानी एक दरबारी की हैसियत से आप क्या कर सकते हो, दरबार में बैठो। तीनों में से कौन सा ऑप्शन ज्यादा पसंद रहेगा? तो बैरम खान ने कहा कि ये दोनों तो मेरे लायक है नहीं, क्योंकि यहां पे मेरा क्या हो जाएगा, डिमोशन हो जाएगा। उसने बैरम खान ने हज यात्रा पे जाना पसंद किया। कहां पे जाना पसंद किया? हज यात्रा पे जाना पसंद किया। तो बैरम खां जाता है कहां पे? हज यात्रा पे जाता है। और हज यात्रा पे जब बैरम खां जाता है तो उसी दौरान बैरम खां की हत्या कर दी जाती है। और बैरम खां की हत्या किसके द्वारा की जाती है, ये बताया जाता है कि माहम आंगा का एक पुत्र था जिसका नाम था अदम खां। जिसका नाम क्या था? अदम खां। अदम खां ने क्या किया, बैरम खां की हत्या कर दी, क्योंकि माहम आंगा बैरम खां से खुश नहीं थी। माहम आंगा क्या चाहती थी कि दरबार में जो होल्ड रहे, कंट्रोल रहे, वो माहम आंगा का रहे, और जब तक बैरम खां था ऐसा करने में वह सफल नहीं रही। तो ये बताया जाता है कि बैरम खां की हत्या किसने की है? अधम खां ने। ठीक है, दूसरा देखिए आप लोग यहां पे, बैरम खां की हत्या के बाद, बैरम खां की हत्या के बाद इसकी विधवा, बैरम खां की हत्या के बाद इसकी विधवा, किसकी? बैरम खां की विधवा सलीमा बेगम से, सलीमा बेगम से अकबर ने विवाह कर लिया। ठीक है, क्या कर लिया? अकबर ने विवाह कर लिया किससे? बैरम खां की जो विधवा थी जिसका नाम था सलीमा बेगम। ठीक है, दूसरा, बैरम खां का एक पुत्र था जिसका नाम क्या था दोस्तों? बैरम खां का पुत्र कौन था? अब्दुल रहीम। बैरम खां का पुत्र था जिसका नाम था अब्दुल रहीम। अब्दुल रहीम का पास एक टाइटल था, उपाधि, यानी अब्दुल रहीम को और किस नाम से जाना जाता था? तो अब्दुल रहीम को दोस्तों खान ए खाना, किस नाम से जाना जाता था? अब्दुल रहीम को खान ए खाना के नाम से जाना जाता था। और आप लोग यहां तक मुझे लगता है कि अच्छा खासा समझ पा रहे होंगे, यहां तक आपको अकबर को समझने में कोई भी परेशानी नहीं हुई होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि अकबर ने और क्या-क्या काम किए थे, तो ये आप लोग देख लीजिए। अकबर एक बार अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पे जाता है और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पे जब जाता है तो वहीं पे आमेर के एक शासक हुआ करते थे जिनका नाम था भारमल, किसी किताब में नाम मिलता है भीरमल। उनकी एक पुत्री थी जिसका नाम था हरकाबाई। तो इसी दौरान अकबर ने भीरमल की पुत्री हरकाबाई से क्या किया? विवाह किया। ठीक है, तो देखिए आगे, अकबर ने आमेर के शासक, अकबर ने आमेर के शासक भारमल, किसी में किताब में बिहारीमल भी मिलता है या भीरमल की पुत्री, भीरमल की पुत्री जिसका नाम हरकाबाई, ठीक है, भीरमल की पुत्री जिसका नाम था हरकाबाई से विवाह किया। ठीक है, और दोस्तों एक बात और याद रखना, यह अकबर की पहली, यह अकबर की पहली राजपूत पत्नी थी। यानी अकबर ने क्या किया था कि राजपूतों के साथ युद्ध लड़ने की अपेक्षा इसने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। क्या किए थे? वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। और इसने सोचा कि अगर वैवाहिक संबंध स्थापित किए जाएंगे तो युद्ध से बचा जा सकता है। जबकि आप लोगों को पता होना चाहिए कि अकबर क्या था? अकबर एक अनपढ़ शासक था दोस्तों। अकबर क्या था? अकबर एक क्या था? अनपढ़ शासक था। अनपढ़ होने के बावजूद अकबर बहुत बुद्धिमान था। अनपढ़ होने के बावजूद अकबर बहुत बुद्धिमान था, इसीलिए उसने राजपूतों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए। क्या स्थापित किए? वैवाहिक संबंध स्थापित किए। ठीक है, इसके बाद अकबर ने, इसके बाद अकबर ने तीर्थ यात्रा कर, अकबर ने क्या किया? पिलग्रिम टैक्स, तीर्थ यात्रा कर को हटा दिया। तीर्थ यात्रा कर को हटा दिया। दूसरी तरफ अकबर ने जजिया कर, अकबर ने किसको हटा दिया? जजिया कर को हटा दिया। ठीक है दोस्तों, जजिया कर को हटा दिया तो एक चीज आप याद रख लीजिए, अगर आपसे यह पूछा जाए कि जजिया कर को सबसे पहले किसने हटाया था, तो जजिया कर को सबसे पहले हटाने वाला एक शासक था जिसका नाम था जैनुअल आब्दीन। लेकिन जैनुअल आब्दीन ने जजिया को जो हटाया था वो सिर्फ जम्मू कश्मीर से हटाया था, और जजिया को सारे भारत से हटाने वाला शासक कौन था? अकबर। ठीक है, ये रिसेंटली यूपीपीसीएस जो हुआ था 2023 वाला, उसमें पूछा गया था कि जजिया को हटाने वाला जो शासक था जम्मू कश्मीर में वो कौन था, तो कौन था? जैनुअल आब्दीन। कौन था? जैनुअल आब्दीन। तो देख लीजिए के शासक जैनुअल आब्दीन ने, जम्मू कश्मीर के शासक जैनुअल आब्दीन ने जजिया कर को जम्मू कश्मीर से हटाया। कहां से हटाया? जम्मू कश्मीर से। जबकि आगे अकबर ने जजिया कर को संपूर्ण भारत यानी सारे भारत से, संपूर्ण भारत से हटा दिया। कहां से हटा दिया? संपूर्ण भारत से अकबर ने जजिया कर को हटा दिया। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। आगे हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जो लेके आएंगे, नेक्स्ट क्लास जो हमारी होगी वो मुगल एम्पायर में इसी अकबर की होगी और अकबर को हम उसमें क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपके लिए नई नई वीडियो लाई जा रही हैं, हर एक सब्जेक्ट की लाई जा रही हैं, लेकिन आपका उतना प्यार नहीं मिल रहा है। आपके लिए दिल्ली पुलिस के प्रैक्टिस सेट भी हमारे चैनल पे अपलोड किए जा रहे हैं, वीडियोज उनकी भी अपलोड की जा रही हैं, तो आप उनका क्या कर सकते हैं, लाभ ले सकते हैं। वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा, लाभदायक होगा। दूसरा, फिर वही बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आप देखिएगा जितना आप वीडियोस को लाइक और शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे और दूसरा चैनल को हमारे को सब्सक्राइब करेंगे, तो इससे हमें भी एक नई ऊर्जा मिलती है, हमारा भी इससे मनोबल बढ़ता है और फिर हम आपके लिए और ज़्यादा मेहनत कर पाएंगे। तो इसीलिए हम आपसे बार-बार बोलते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। Thank you.